ले भाई ध्यान तो देखो इस मानस ने गौर तो देखो और भाई श्यामी जो है तील तागे भी धर रखे हैं जो कर दूसर तीसर होया करे और इस मानस की स्माइल पर ना जाइयो। और भाई कैमरामैन वरुण गण वरुण रेडू तो ही कहूँगा मैं एक बार दिखा दे तील तागे भी। और भाई अनिल विज का जो दरबार है उसमें बहुत बड़ा खुलासा बहुत बड़ा धमाका यानी कि के नाम सिंघम और गब्बर आमो श्यामी होंगे शनिवार ने। सारे भाइयों ने राम राम भाई मैं उतारा देसी पत्रकार धर्मू देसी देख बिना ब्रेक लाइक शेयर पर गुट्ठा टेक और इस मानस का लाइक जो ढेक। पहले तो दर्शकों ने राम राम आन दो जी।
जय हिंद दोस्तों, जय हिंद।
गेले गेले राम राम भी कर दो।
राम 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 राम।
पाछे पाछले उसमें प्राकृतिक आपदा आएगी थी। तो आशीष भाई के जिक्रे वो बात होगी भाई बोले तेरे मेरे चर्चे हर ज़ुबान पर सबको मालूम है और सबको खबर हो गई। तो ये वो आशीष भाई है भाई जो कि सिंघम का नाम था पानीपत में जाना जावा है। और भाई पानीपत पुलिस का पसीने छुटा रखे हैं और ये शनिवार ने विज के दरबार में बहुत बड़ा खुलासा होगा। उससे पहले पूछांगे अगर भाई आशीष भाई ने इसी के नाराज़गी का सामना करना पड़ा और पानीपत में के के दिक्कत आई। हालाँकि ये जो ये जो तील तागे हैं पहले इनके बारे में पूछांगे फिर बात करांगे अगली। अगर भाई गब्बर के दरबार में जब सिंघम और गब्बर आमो सामी होंगे तो इनकी के बातचीत चल लगी उसके बारे में बात बात बाद में बात करेंगे आशीष भाई। पहले तो नहीं बता दो ये तील तागे क्यों करें?
ये तिल तागे नहीं है, ये है जी जनता का प्यार।
जनता का प्यार।
हाँ जी, जो
तो तुम देख सको हो आशीष भाई हो सके शायद थोड़ा बता देने शर्मा में या हालाँकि हमने कटवाए थे भाई इन पे हमने इन पर नहीं पूछा था भैया इतनी बड़ी आफत आई तो आई क्यों कर? तो पानीपत के अंदर जित भी किते जाम लग जंदा जित भी किते अतिक्रमण हो जंदा तो भाई सारे जो आम जनता है आम जनता आम पब्लिक का दिल के राजा। और भाई ये हैं उनका लाड प्यार जो कि जित भी हैं गए तो उनमें भाई किसी ने तो पगड़ी किसी ने पटका किसी ने जो है नहीं कुछ मतलब कि मैं कि मैं उपहार उपहार में जो है कितने चादर यानी कि कई बार तो कुछ तो इसे आकर कर्मचारी जो सरकार के मेडल के भरोसे रख रहे हैं लेकिन सरकार का जो मेडल है उससे भी ज़्यादा कीमती जो है यू सामान हमने लग गया आशीष भाई।
ये है लोगों के प्यार की निशानी।
हम्म,
सच्ची मेरी कमाई यही है।
बिल्कुल।
सरकार के मेडल तो ज़्यादातर चापलूसों को मिलते हैं।
हम्म, तो आशीष भाई कारण क्या है? क्योंकि मतलब सुर्खियों में और बड़े जो अधिकारी हैं उनकी रडार पर आ गया आप। और कुछ अधिकारी तो न्यू भी कहने लग गए अगर भाई आशीष का तो दिमाग के फ्यूज उड़ लिए। न्यू भी कहने लग गए क्या मामला है?
देखो, अधिकारियों की अपनी सोच है, हमारा काम करने का तरीका कुछ और था और किसी को इसमें रोका थोड़ी जा सकता है कोई ऐसे अधिकारी के।
हम्म, बिल्कुल। तो सब तो पहले जब शुरुआत हुई दिक्कत आने की, तो जिस तरह क्योंकि हमने भी अखबार की कटिंग भी हमारे सामने आई थी अगर भाई पानीपत का एक ऐसा पुलिस वाला है जिसने कि आड़े के जो तस्कर हैं उनका नाक में दम कर रखा है। तो जब तस्करों को आप गिरफ्तार कर रहे थे उस टाइम सब तो बड़ी दिक्कत क्या आई?
देखिए सर, पहले तो पानीपत का जाम ही सबसे बड़ी समस्या थी और पानीपत ट्रैफिक की रिश्वतखोरी, कितना ही बड़ा अधिकारी क्यों ना आया हो, पानीपत की जाम और रिश्वतखोरी को ख़त्म नहीं कर सका।
हम्म, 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 बिल्कुल।
लेकिन मैं मैंने मेहनत से और लगन से डबल ड्यूटियाँ करते हुए और एक दिन का भी रेस्ट ना लेकर धीरे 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 करके पूरी पानीपत की रिश्वत को ख़त्म किया। रिश्वतखोरों को पकड़ कर एसपी के हवाले किया, कुछों पर कार्रवाई हुई, कुछ ऐसे चेतावनी देकर छोड़ दिए गए और रिश्वत भी ख़त्म, साथ के साथ अतिक्रमण भी ख़त्म।
तो आशीष भाई कई बार न्यू भी लग गया होगा विभाग में कुछ ऐसे बड़े अधिकारी भी हुए हैं जिसमें न्यू कह दिया करें भाई दूध का दौरा बिल्ली का पहरा, इस तरह का फील आया कभी?
देखिए सर, यानी कि सामना तो हर वक्त यानी कि अधिकारियों की ना ना करते हुए हम पूरा काम ना ना में ही कर गए।
<laughs> यू नाना सुनकर मेरे एक बात याद आएगी, बोले नाना करते प्यार तुम ही से कर बैठे, दिल तुम्ही को दे बैठे। यानी कि आशीष भाई ने नाना करते करते हरियाणा पुलिस की जब यह वर्दी जिस दिन डाली उस दिन एक शपथ ली थी आशीष भाई, जब भी पुलिस का जवान जब खाकी को ग्रहण करे तो वो शपथ ले हुए है।
जी जी।
और वो ईमानदारी की शपथ ले हुए है।
हाँ जी हाँ जी, ये तो सभी को लेनी चाहिए, बगैर जवान भी जो जवान नहीं है ना, ईमानदारी की शपथ तो हर सभी ने अपने दिल में रखनी चाहिए।
बिल्कुल। तो ईब जो बड़ा मामला चल रहा है, क्योंकि हमने न्यू भी सुनने में आई है कि भी जो बड़े अधिकारी हैं वह प्रयास यूं भी कर रहे हैं अगर भाई सिंघम और गब्बर आमने सामने ना हुए, तो के आपने उम्मीद है गृह मंत्री अनिल विज है?
देखिए, जो 19, 20, 21 को लगातार तस्कर पकड़े गए और सरकार तस्करों पर नकेल कसने के लिए इतने सख्त आदेश जारी कर रखे हैं, उसके बाद भी मैंने देखा तीन दिन रेड की, तीनों दिन तस्कर भी नशे के साथ पकड़े गए और इसमें पुलिस ने भी कोई संतोषजनक कार्रवाई नहीं की और उन्होंने न तस्करों को ज़्यादातर को छोड़ दिया।
हम्म, बिल्कुल। हम्म,
जो कारिंदे थे केवल उन्हीं का चलान, उन्हीं को गिरफ्तारी की गई,
या, या, यानी उनमें भी जो छोटे कारिंदे हैं उनके ऊपर एक्शन लिया गया, जो जड़ में जड़ में को नहीं,
मगरमच्छों को, बड़े मगरमच्छों को छोड़ दिया गया।
बड़ी बात कह दी, बड़ी बात, यानी कि बड़े मगरमच्छ जिनका किते न किते हम तो और खुल के बोलेंगे उसके आशीष भाई जो खुल के बात करेगा दरबार में करेगा, विज का दरबार में, लेकिन आशीष भाई का जो संकेत है वो यूं है कि जो बड़े मगरमच्छ हैं जिनकी सेटिंग ऊपर तक हुआ है उनके ऊपर जो शिकंजा कसना चाहिए था, एक तरफ तो सरकार बड़े बड़े दावे कर रहे है अगर भाई एक सौ पैंसठ ऐसे तस्करों की सूची हमने तैयार कर ली है और उत्तर प्रदेश ना वो सॉरी उत्तर प्रदेश उत्तर प्रदेश की तर्ज पर बुलडोजर चल लगा नशा तस्करों का, उनकी प्रॉपर्टी के ऊपर भी और उनकी प्रॉपर्टी अटैच करी जाओगी। तो आशीष भाई जो कॉन्फिडेंस था और इस तरह की बात जो लिखकर कह रही थी, गब्बर के जो बयान यानी कि गृह मंत्री अनिल विज के जो बयान आने लग रहे थे और जी पानीपत में आए थे अनिल विज, स्पेशल एक ईमानदार पुलिस ऑफिसर की जानकारी काट का आप तो मिलकर भी गए थे, सम्मानित भी करके गए थे आपकी।
हाँ जी, लाल बत्ती पर स्पेशल गाड़ी रोक के मुझे मोटिवेट करके गए थे, अच्छे काम करते रहो।
हम्म हम्म बिल्कुल। तो ये आपने क्या लग है कैमरामैन वरुण रेड्डी तो ही कहूंगा एक बार तीर तागे भी दिखा दे रहा हूँ भाई, यानी कि ये जो मान और सम्मान की अगर मैं बात करूं तो ये हरियाणा पुलिस का वो जवान है आशीष कुमार, हेड कांस्टेबल सिंघम पानीपत। अच्छा रजिस्ट्रेशन हो गया भाई, बड़ी बात मिल गई। ये देखो भाई, ये रजिस्टर्ड हो रहे हैं सिंघम के नाम से। तो ये इतने मतलब क्या लगा आपने, जिस ढंग से आपने काम करा है, जिस ढंग से लोगों का लाड प्यार मिला है आपको, तो गृह मंत्री अनिल विज तक कितनी की उम्मीद है?
देखिए सर, हज़ारों जगह लोगों ने फूल मालाओं से, ढोल नगाड़ों से सम्मानित किया हो और हम उनकी हर उस पे आशंका पर वो जिस पे खरे उतरे हैं, उनकी उम्मीदें हैं उन पर हम खरे उतरे हैं।
हम्म। जो उम्मीद है उनकी, हम्म, हम्म,
और हाँ जी, देखिए सरकार में क्या इसमें कोई कसूर नहीं होता कि भाई, क्योंकि सरकार वो तो आदेश दे सकते हैं और मॉनिटरिंग कर सकते हैं।
बिल्कुल। हम्म, हम्म,
कहीं ना कहीं जो अधिकारी हैं गुमराह कर देते हैं सरकार को भी। सरकार का तो बहुत अच्छा प्रयास है हर उसमें करप्शन के खिलाफ, और बहुत सारे जैसे पहले भर्तियां की जाती थी, नेताओं के नज़दीकियां पैसे देकर लोग नौकरी पाते थे, और इस सरकार के आने के बाद तो सारा माहौल ही चेंज हो गया और सभी ईमानदार पढ़े लिखे ही नौकरी को प्राप्त कर रहे हैं।
हम्म, हम्म। तो ये आशीष भाई आपने जो उम्मीद लग गई न्यू भी सुनन मारी है, मार तक जो जानकारी आई है, इनपुट आई है कि भाई बड़े अधिकारी भी कुछ न कुछ रिश्वत के मामले में इन्वॉल्व हैं और वह खुलासे जो है वो विज के दरबार में होने हैं। और क्योंकि हमने देखी है विज साहब का जो कार काम करने का तरीका है, दर्द कान तुरंत एक्शन तुरंत लेवे हैं, तो उम्मीद है आपने कि भाई एक्शन तुरंत लेंगे?
हाँ, उम्मीद है पूरा आज के दिन तो पूरा पानीपत ही क्यों, पूरा हरियाणा ही विज साहब के ऊपर डिपेंड हो चुका है और उन्हीं से उम्मीद है एक्शन लेने की, और लेते भी हैं।
बिल्कुल। तो बिल्कुल। तो फिलहाल पानीपत पुलिस की तरफ से या प्रशासनिक जो अधिकारी उनकी तरफ से कोई आपके ऊपर एक्शन लिया गया इस के बाद जब आपने अपना रिजाइन दिया था, जब ये आपके साथ घटना घटी है कि भाई आपने उनको पकड़ा, अरेस्ट कराया तस्करों को और वह पतली गली तक निकल गए, उसके बाद एक वीडियो भी वायरल हुई थी लाखों रुपए की रिश्वत लेने की, उसमें आपका भी जिक्र चल रहा था।
हाँ जी, ये तस्कर जो पुलिस से मिली भगत करके चलते हैं, ये पुलिस वाले उनको सलाह देते हैं ऐसे ऐसे झूठे आरोप लगा दो, डर के मारे दोबारा तुम्हारे को रेड करने नहीं आएगा तुम्हारे ऊपर।
तो आपके जो इरादे हैं, आपके जो बुलंद इरादे हैं, उनमें कुछ असर फर्क कुछ पड़ गया फर्क आप भाई उसे रफ्तार तक काम करो?
नहीं, वहाँ पानीपत में जाके देखो तस्कर आज भी भयभीत है, कहीं बेशक लाइन में ड्यूटी ना हो फिर भी कहीं रेड ना कर दे यहाँ।
हम्म, फड़का फिर भी है, ज्यादा फिर भी चढ़ रहा है। चलो भाई, इब देखने वाली बात यह होगी कि अनिल विज के दरबार में आशीष भाई ऐसा कौन सा खुलासा करेगा, यानी कि आशीष कुमार हेड कांस्टेबल सिंघम पानीपत के खुलासा करेगा, जिसकी वजह से पानीपत पुलिस की नींद जो है वो आराम हो रही है, नींद उड़ रही है। और ये देखने वाला मामला रहेगा कि आखिरी यू मामला क्या रहेगा। बिल्कुल, और लाखों रुपए की रिश्वत का जो मामला है, तो कुछ इस तरह का मामला भी सुनने में आया था भाई तीस लाख की रिश्वत का कोई मैटर है कुछ?
हाँ जी, वो गृह मंत्री जी के सामने सभी इनपुट रखे जाएंगे।
सारे पत्ते ओढ़े खोलोगे?
हाँ जी, हाँ जी।
मतलब भाई कैमरे के आगे कई सारी बात बताई को नहीं है बे, बहुत से खुलासे हैं जो कि विज का दरबार में, यानी कि कीते तो जिस तरह हमारा देखने लग रहे हो जो माता का दरबार होया करे और भाई न्यू है जो कर चौकी लग गया करे, तो जो गृह मंत्री अनिल विज का जो दरबार है उसमें सिंघम और गब्बर जी आमो सामने होंगे तो कुछ बड़े बड़े खुलासे तो हमने देखने मिलेंगे, जिसकी वजह से पानीपत पुलिस का जाडा चढ़ रहा है। हालांकि जाडे भी आए को नहीं है, जाडे आने वाले हैं, लेकिन अच्छे अच्छा का जाडा चढ़ा दिया है आशीष कुमार हेड कांस्टेबल ने। तो वीडियो ने जिला के शेयर भी कर दो, और इनकी जो कार्य प्रणाली है वह तो हमने किसी की लगी, और हरियाणा पुलिस का जवान तो एक आम आदमी के उम्मीद रखा करे, कमेंट सेक्शन में अपनी राय जरूर लिख दियो, कर दो भाई शेयर, शेयरिंग का तर दो फतूर, ताकि समस्या उसके दूर, मजा आवे भरपूर। मैं उतारा देसी पत्रकार धर्मू। जय जवान, जय किसान, जय हिंदुस्तान।